हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल परफेक्ट Pharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर और आज की वीडियो के अंदर हम जो organic chemistry हमारा सब्जेक्ट है 4th semester का, उसकी फिफ्थ यूनिट जो है वो हम स्टार्ट करेंगे। सो फिफ्थ यूनिट के अंदर हमें क्या है, जो नेम रिएक्शंस हम लोग पढ़ते थे इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, वही रिएक्शंस हमें पढ़नी है। ऐसी रिएक्शंस जिनका कुछ इंपॉर्टेंस है सिंथेटिकली, मतलब रिएक्शंस ऑफ सिंथेटिक इंपॉर्टेंस जो है वो हमें इस यूनिट के अंदर पढ़नी है। तो टोटल 9 रिएक्शंस हैं, जिसमें से 4 रिएक्शन हम आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे एंड बाकी की बची हुई जो 5 रिएक्शंस है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हम लोग जो 9 रिएक्शंस हमें डिस्कस करनी है उनके नाम हम लोग देख लेते हैं। First is metal hydride reduction, जो कि होगा N A B H four and L I A L H four के प्रेजेंस में। Second is Clemmensen reduction, third is Birch reduction, fourth is Wolff Kishner reduction, fifth is Oppenauer oxidation, sixth is Dakin reaction, seventh is Beckmann's rearrangement, eighth is Schmidt rearrangement and ninth is Claisen Schmidt condensation. ठीक है, ये 9 रिएक्शन जो है वो हमें यहाँ पर डिस्कस करनी है। अब जो कोई भी एक पर्टिकुलर रिएक्शन है, सबसे पहले उसकी डेफिनेशन हमें देखने की उस रिएक्शन के अंदर होता क्या है। देन कोई भी एक पर्टिकुलर रिएक्शन जो है उसका एग्जाम्पल हमें पता होना चाहिए एंड देन उसके बाद में लास्ट जो है मैकेनिज्म हमें उस रिएक्शन का पता होना चाहिए, क्योंकि ये रिएक्शन जो है वो 5 मार्क्स के अंदर या फिर 10 मार्क्स के अंदर आती हैं, तो इसलिए मैकेनिज्म जो है हर एक एक रिएक्शन का वो हमें पता होना चाहिए। तो 9 रिएक्शंस हमें इसके अंदर पढ़नी है एंड हर एक एक रिएक्शन की डेफिनेशन, उसका एग्जाम्पल एंड उसका मैकेनिज्म जो है वो हमें पढ़ना है। सो, आज हम 4 रिएक्शंस डिस्कस करेंगे, जो स्टार्टिंग की 4 है उनके बारे में अच्छे से हम लोग आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हम लोग देखते हैं metal hydride reduction in presence of N A B H four and L I A L H four. So सबसे पहले डेफिनेशन क्या होगी इसकी, reduction of carbonyl to alcohols using metal hydride. मतलब जो कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं एल्डिहाइड एंड कीटोन्स, उनका अल्कोहल के अंदर रिडक्शन करना मेटल हाइड्राइड्स के प्रेजेंस में जो है वो metal hydride reduction कहलाता है। अब जो N A B H four and L I A L H four है, ये दोनों हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं एंड इन्हें रिडक्शन रिएक्शन के अंदर यूज़ करा जाता है। एन ए बी एच फोर जो है ये होता है sodium borohydride and L I A L H four जो है ये होता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ये दोनों जो होते हैं ये मोस्ट कॉमन सोर्स होता है हाइड्राइड न्यूक्लियोफाइल के metal hydride reduction reaction के अंदर। So N A B H four and L I A L H four, इन दोनों का जो मैकेनिज्म होता है वो अप्रॉक्स सेम होता है एंड एग्जाम्पल भी दोनों के अंदर सेम आते हैं, बट फिर भी हम लोग अलग अलग देख लेते हैं। पहले हम देखते हैं L I A L H four का मतलब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के प्रेजेंस में metal hydride reduction. सो ये जो होता है ये एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है। ये क्या करता है, एल्डिहाइड्स को तो प्राइमरी अल्कोहल्स के अंदर रिड्यूस करता है एंड कीटोन्स को सेकेंडरी अल्कोहल्स के अंदर रिड्यूस करता है। अब हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि एसीटोन है C H three C O C H three in presence of L I A L H four and water, इससे बनता है C H three C H O H C H three, that is two propanol. ठीक है, तो ये क्या है, ये सेकेंडरी अल्कोहल है। तो जो कीटोन है, कीटोन से सेकेंडरी अल्कोहल का फॉर्मेशन होता है in presence of lithium aluminium hydride. ठीक है, तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया एंड डेफिनेशन हो गई। ना हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं कि ये रिएक्शन जो है वो होती किस तरीके से है।
सो, इसके मैकेनिज्म के अंदर हमारे पास थ्री स्टेप्स होंगी। सबसे फर्स्ट स्टेप ये है कि हाइड्राइड जो है H माइनस उसका फॉर्मेशन होता है। तो हमारे पास यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, L I A L H four. तो इसमें से एल आई प्लस अलग हो जाएगा and A L H four minus अलग हो जाएगा। उसके बाद में जो ये A L H four minus है, इसमें से यहाँ से जो बॉन्ड है वो टूट करके इधर चला जाएगा, जिससे कि एच माइनस अलग हो जाएगा एंड इसके ऊपर माइनस चार्ज पहले से एंड ये यहाँ से हटेगा तो इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा, तो इसलिए ये जो है ये ए एल एच थ्री बन जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास में आ गया एच माइनस हाइड्राइड आयन आ गया and A L H three आ गया, ठीक है। देन सेकेंड स्टेप हमारे पास आती है nucleophilic attack by hydride ion, मतलब जो हमारे पास में एसीटोन है उसके ऊपर हाइड्राइड आयन जो है वो अटैक करेगा। अब अटैक करने के पहले जो एसीटोन है इसके अंदर क्या होगा, ये वाला बॉन्ड टूट करके इधर पर चला जाएगा, तो इसके ऊपर जो है माइनस चार्ज आ जाएगा एंड इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा। तो अब जो H माइनस है हाइड्राइड आयन, ये नेगेटिव है तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव के ऊपर जाकर के अटैक करेगा। यहाँ पर ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो जो इसके ऊपर है नेगेटिव चार्ज आ जाएगा एंड इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये जो है पॉजिटिव के ऊपर अटैक करेगा, जिससे कि हमारे पास फाइनली आ जाएगा C H three C H O minus and C H three. Then इसके बाद में थर्ड स्टेप के अंदर क्या होगा कि वाटर में से प्रोटॉन निकलेगा एंड प्रोटॉन जो है वो इसके साथ में ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास नेगेटिव चार्ज है, इसके ऊपर H प्लस जो है यहाँ से निकल करके H प्लस जो है वो इसके ऊपर अटैक कर जाएगा, तो इससे हमारे पास में सेकेंडरी अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, that is C H three C H O H C H three and plus L I O H, ठीक है। तो इस तरीके से सिंपली लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में metal hydride reduction रिएक्शन होती है, जिसके अंदर क्या होता है कि कीटोन जो है वो सेकेंडरी अल्कोहल के अंदर रिड्यूस हो जाता है एंड अगर हम एल्डिहाइड लेंगे तो एल्डिहाइड जो है वो प्राइमरी अल्कोहल के अंदर रिड्यूस होता है। नाउ सेकेंड हम लोग देखेंगे N A B H four that is sodium borohydride के प्रेजेंस में रिडक्शन किस तरीके से होगा। तो ये जो है ये भी एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, बट इन दोनों में से जो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड होता है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है। नाउ जो सोडियम बोरोहाइड्राइड होता है ये एल्डिहाइड, कीटोन एंड जो एसिड क्लोराइड्स होते हैं उन सबको अल्कोहल के अंदर रिड्यूस करता है। इसका एग्जांपल हम लोग देखते हैं, इसका भी एग्जांपल वही है कि एसीटोन जो है उसका रिडक्शन हो रहा है टू प्रोपेनॉल के अंदर, ठीक है। C H three C O C H three that is acetone in presence of sodium borohydride and यहाँ पर जो प्रोटोन का सोर्स होता है एच प्लस का सोर्स होता है वो होता है C two H five O H and इससे जो है टू प्रोपेनॉल का फॉर्मेशन होता है दैट इज सेकेंडरी अल्कोहल जो कि है C H three C H O H C H three. So example जो है दोनों जगह हमने सेम लिया है। नाउ हम देखते हैं कि इसका मैकेनिज्म क्या होगा। तो इसके मैकेनिज्म के अंदर भी वही तीन सेम स्टेप्स होंगी। सबसे फर्स्ट स्टेप के अंदर क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ हाइड्राइड, मतलब जो हाइड्राइड आयन है एच माइनस उसका फॉर्मेशन होगा। यहाँ पर हमारे पास क्या है N A B H four, तो N A plus and B H four minus. अब यहाँ से ये बॉन्ड टूटेगा तो क्या होगा, एच माइनस यहाँ से बाहर निकल जाएगा एंड इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा एंड प्लस माइनस मिलकर के क्या होगा, नॉर्मल हो जाएगा। तो इसलिए हमारे पास एच माइनस जो कि हाइड्राइड आयन है प्लस बी एच थ्री का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट आती है स्टेप सेकंड। इसके अंदर क्या होगा कि हाइड्राइड आयन जो है वो एसीटोन के ऊपर अटैक करेगा तो C H three C O C H three के अंदर सबसे पहले तो ये बॉन्ड टूटेगा, जिससे यहाँ पर माइनस एंड यहाँ पर प्लस आ जाएगा। ये हमारे पास नेगेटिव है तो ये प्लस के ऊपर अटैक कर लेगा, तो इससे क्या आएगा C H three C H O का माइनस रहेगा ही and C H three. Then इसके बाद में थर्ड स्टेप के अंदर क्या होगा कि प्रोटॉन जो है वो इसके ऊपर अटैक करेगा, जिससे कि यहाँ पर जो है OH का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ से H प्लस निकल करके एंड O माइनस के ऊपर अटैक करेगा, तो इससे C H three C H O H C H three इसका फॉर्मेशन हो जाएगा एंड साथ में N A O C two H five का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इस तरीके से simply metal hydride reduction reaction होती है, जिसका मैकेनिज्म हम लोगों ने देख लिया, एग्जाम्पल्स देख लिया एंड डेफिनेशन देख ली। इसके अंदर सिंपली क्या होगा कि जो कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं वो अल्कोहल के अंदर रिड्यूस होते हैं in presence of reducing agents, जो हमारे पास यहाँ पर है sodium borohydride and lithium aluminium hydride, ठीक है। नाउ जो सेकेंड रिएक्शन आती है हमारे पास वो आती है Clemmensen reduction. इस रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि जो कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं कीटोन्स एंड एल्डिहाइड, इनका रिडक्शन करा जाता है zinc amalgam and H C L के साथ में, जिससे क्या होता है कि करस्पॉन्डिंग हाइड्रोकार्बन्स जो है वो हमें मिल जाते हैं। मतलब जो कार्बोनिल ग्रुप होता है वो मिथाइलिन ग्रुप के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इस चीज़ को जो है Clemmensen reduction कहा जाता है। इसकी डेफिनेशन अगर हम लोग देखें तो ketones and aldehydes on reduction with zinc amalgam and H C L gives the corresponding hydrocarbons, that is carbonyl group is converted into methylene group. This is known as Clemmensen's reduction. इसका एग्जाम्पल हमारे पास क्या आएगा, एसिटोफिनोन जो है ये क्या है, ये कीटोन है, तो C six H five C O C H three हो गया acetophenone. In presence of zinc amalgam that is zinc mercury and H C L की प्रेजेंस में इससे क्या होगा, इथाइल बेंजीन मतलब करस्पॉन्डिंग हाइड्रोकार्बन जो है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा, that is C six H five C H two C H three, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी डेफिनेशन एंड एग्जाम्पल हो गया ना। हम देखते हैं कि इस रिएक्शन का मैकेनिज्म किस तरीके से होगा। सो, यहाँ पर ये जो है ये कंप्लीट ये इस रिएक्शन का मैकेनिज्म लिखा हुआ है, ये हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि किस तरीके से होगा। सो, सबसे पहले जो कीटोन है हमारे पास R C O R dash, इसके ऊपर H प्लस जो है वो आएगा, एच सी एल में से H प्लस निकल करके इसके ऊपर अटैक करेगा। अब जो ये H प्लस है ये O के साथ में अटैच हो जाएगा, जिससे हमारे पास क्या आएगा R C double bond O H and यहाँ पर O के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा एंड आर डैश, ठीक है। अब इसके अंदर रीअरेंजमेंट होकर के क्या होगा कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो कार्बन के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर रीअरेंजमेंट हुआ तो पॉजिटिव चार्ज कार्बन के ऊपर आ गया, तो ये बन गया R C O H R dash and carbon के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। इसके बाद में जो जिंक है वो इसके ऊपर अटैक करेगा। अब जिंक के पास में क्या होता है, लोन पेयर होता है, ठीक है। तो जब ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो क्या होगा, कार्बन के ऊपर एक लोन पेयर आ जाएगा एंड नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये स्ट्रक्चर हमारे पास बन जाएगा एंड जो जिंक है जेड एन टू प्लस वो बाहर निकल जाएगा। इसके बाद में दो प्रोटॉन जो है वो इसके ऊपर अटैक करेंगे, तो दो प्रोटॉन के ऐड होने से क्या होगा कि एक तो हाइड्रोजन कार्बन के साथ जुड़ जाएगा एंड एक हाइड्रोजन जो है वो OH के साथ में जुड़ जाएगा, ठीक है। तो इससे हमारे पास स्ट्रक्चर आएगा R C O H two R dash and H, ठीक है।
अब इस वाले स्ट्रक्चर में से क्या होगा कि जो वाटर है ये बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल जाएगा, तो इससे इसके पास जो है पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो हमारे पास जो नया स्ट्रक्चर बनेगा वो आएगा आर सी पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर R dash and H. Now next इसके ऊपर जिंक एटम जो है वो अटैक करेगा, तो इससे सेम जैसे यहाँ पर जिंक एटम अटैक करा था वैसे यहाँ पर भी जिंक एटम का अटैक होगा, जिससे क्या होगा कार्बन के ऊपर लोन पेयर आ जाएगा एंड नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो इससे हमारे पास स्ट्रक्चर बनेगा R C R dash and H and C के ऊपर जो है कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज एंड एक लोन पेयर। अब फाइनली इसके ऊपर एक प्रोटॉन अटैक करेगा, ठीक है, जिससे हमारे पास फाइनली हाइड्रोकार्बन जो है वो हमें मिल जाएगा। तो H plus इसके ऊपर अटैक करेगा तो ये नेगेटिव चार्ज है, ऊपर पॉजिटिव H प्लस जो है वो अटैक करेगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा R C H two and R dash, ठीक है। ये हमारा फाइनल स्ट्रक्चर जो है ये एक हाइड्रोकार्बन बन गया। तो इस तरीके से जो है Clemmensen reduction का जो मैकेनिज्म है वो होता है। अब जो ये Clemmensen reduction है इसका मैकेनिज्म जो है वो प्रॉपरली साइंटिस्ट के द्वारा भी डिस्कवर नहीं हुआ है, मतलब बहुत सारे अलग अलग मैकेनिज्म इसके कंसिडर करे जाते हैं। तो इसमें से सबसे सिंपल मेरे को ये लगा, तो ये वाला मैकेनिज्म जो है वो आपको ईजिली लर्न हो जाएगा, तो आप इसको याद कर सकते हैं। तो ये थी कंप्लीट Clemmensen reduction, जिसके अंदर क्या होता है जो कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं वो क्या करते हैं उनका रिडक्शन होता है zinc amalgam and H C L के प्रेजेंस में, जिससे कि हाइड्रोकार्बन्स के अंदर वो कन्वर्ट हो जाते हैं। नाउ थर्ड रिएक्शन हमारे पास आती है birch reduction. इसकी डेफिनेशन क्या होगी, reduction of aromatic rings by alkali metals in liquid ammonia और amines with ethanol as proton donor to give mainly unconjugated dihydro derivative that is cyclohexadienes is known as Birch reduction. तो सिंपली इसमें क्या होता है, जो एरोमेटिक रिंग्स होती हैं इसका रिडक्शन होता है एल्कली मेटल्स के द्वारा एंड साथ ही साथ वहाँ पर लिक्विड अमोनिया या फिर अमीन भी प्रेजेंट होते हैं। इथेनॉल जो है वो प्रोटॉन डोनर की तरह यहाँ पर प्रेजेंट होता है एंड इससे क्या होता है अनकंजुगेटेड डाईहाइड्रो डेरिवेटिव्स जैसे कि साइक्लोहेक्साडाइन्स हो गया, इसका फॉर्मेशन होता है। तो इस कंप्लीट रिएक्शन को जो है birch reduction रिएक्शन कहा जाता है। तो सिंपली इसके अंदर क्या होगा, एरोमेटिक रिंग्स जो होती हैं वो अनकंजुगेटेड डाईहाइड्रो डेरिवेटिव के अंदर कन्वर्ट होती हैं एल्कली मेटल्स के प्रेजेंस में एंड लिक्विड अमोनिया या अमीन्स के प्रेजेंस में एंड इथेनॉल जो है यहाँ पर प्रोटॉन डोनर की तरह होता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर देखते हैं बेंजीन है in presence of sodium metal and N H three and साथ ही साथ C two H five O H की प्रेजेंस में, इससे क्या होता है वन फोर डाईहाइड्रोसाइक्लोहेक्साडाइन का फॉर्मेशन होता है। तो ये इसका सिंपली एग्जाम्पल हो गया, बेंजीन से वन फोर डाईहाइड्रोसाइक्लोहेक्साडाइन का फॉर्मेशन हो गया। ना हम देखते हैं कि इसका मैकेनिज्म जो है वो किस तरीके से होगा। सो, इसके मैकेनिज्म के अंदर भी हमारे पास थ्री स्टेप्स होती हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप के अंदर क्या होगा कि जो मेटल है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल करके बेंजीन रिंग के ऊपर ट्रांसफ़र होगा, जिससे क्या होगा कि एनायन रेडिकल का फॉर्मेशन होगा जो कि रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा। तो सोडियम हमारे पास यहाँ पर मेटल है, तो सोडियम से क्या फॉर्म होएगा, Na प्लस एंड एक इलेक्ट्रॉन। अब जो ये इलेक्ट्रॉन है बेंजीन रिंग के ऊपर अटैक करेगा, जिससे क्या होगा कि यहाँ पर तो हमारे पास नेगेटिव चार्ज आ जाएगा एंड एक फ्री रेडिकल जो है वो भी फॉर्म हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से बेंजीन से स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होगा इलेक्ट्रॉन के इसके ऊपर अटैक करने से।
सेकेंड स्टेप हमारे पास आएगी प्रोटोनेशन बाय अल्कोहल। तो अल्कोहल जो है उससे प्रोटोन जाएगा इस रिंग के ऊपर, जिससे कि प्रोटोनेशन का प्रोसेस होगा एंड इससे हमारे पास सेकेंड रेडिकल का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, H प्लस यहाँ से निकल करके इसके ऊपर अटैक करेगा, तो प्लस है तो वो माइनस पे अटैक करेगा, तो यहाँ पर एक प्रोटोन H जो है वो हमारे पास ऐड हो जाएगा, बाकी का स्ट्रक्चर जो है वो सेम रहेगा। नाउ जो थर्ड स्टेप है इसके अंदर फर्स्ट एंड सेकंड स्टेप जो है वही हमारे पास वापस रिपीट होंगे। सबसे पहले क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर ऐड करेगा एंड देन उसके बाद में क्या होगा, एक प्रोटॉन इसके ऊपर ऐड करेगा। तो पहले जो सोडियम मेटल है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा एंड वो इसके ऊपर अटैक करेगा। इलेक्ट्रॉन आएगा तो उससे क्या आएगा, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ क्या हुआ, सेम यही स्ट्रक्चर है, बस इलेक्ट्रॉन के अटैक करने से यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आ गया। अब इसके बाद में जो अल्कोहल है उसमें से एक प्रोटॉन इसके ऊपर अटैक करेगा, जिससे माइनस के ऊपर वो अटैक करके एंड फाइनली हमारे पास जो वन फोर डाई हाइड्रोसाइक्लोहेक्सा डाइइन जो है इसका फाइनली हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मैकेनिज्म बहुत ही सिंपल सा है। सबसे पहले एक इलेक्ट्रॉन जो है वो मेटल में से बेंजीन रिंग के ऊपर अटैक करता है, जिससे कि रेडिकल का फॉर्मेशन होता है। देन उसके बाद में एक प्रोटॉन अल्कोहल में से इसके ऊपर अटैक करता है, जिससे कि हमारे पास में इस स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाता है, मतलब वापस से यहाँ पर एच आ जाता है। उसके बाद में क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन से नेगेटिव चार्ज आ गया, देन उसके बाद में प्रोटॉन ऐड होगा, जिससे हमारे पास फाइनल जो स्ट्रक्चर है वो फॉर्म हो गया। ठीक है, तो birch reduction के अंदर सिंपली एरोमेटिक रिंग्स जो हैं इससे अनकंजुगेटेड डाईहाइड्रो डेरिवेटिव्स का फॉर्मेशन होता है। नाउ जो फोर्थ रिएक्शन है वो हमारे पास आती है wolff Kishner reduction रिएक्शन। इसके अंदर क्या होता है कि एल्डिहाइड या फिर कीटोन्स जो है इनका रिडक्शन होता है एल्केन्स के अंदर in presence of hydrazine and strong base. Hydrazine होता है N two H four that is N H two N H two and strong base हम सोडियम हाइड्रोक्साइड को ले सकते हैं। ठीक है, सो इस रिएक्शन की सिंपली डेफिनेशन क्या हो गई, reduction of aldehyde and ketone into alkanes in presence of hydrazine and strong base is known as Wolff Kishner reduction reaction. ठीक है, एग्जाम्पल हमारे पास आ गया जैसे C H three C H two whole five C O C H three, ये है ऑक्टेन टू ओन। इसके ऊपर जब hydrazine that is N H two N H two and strong base that is N A O H attack करेंगे तो उससे क्या होगा कि एल्केन का फॉर्मेशन होगा that is C H three C H two whole six and C H three that is N octane जो है एक एल्केन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गई इसकी simply definition and example. Now हम देखते हैं कि इसका मैकेनिज्म जो है वो किस तरीके से होगा। इसके मैकेनिज्म के अंदर हमारे पास टोटल चार स्टेप्स होती हैं। ठीक है, फर्स्ट स्टेप के अंदर क्या होता है, हाइड्राजोन का फॉर्मेशन होता है। इसमें क्या होगा, हमारे पास जो एल्डिहाइड या फिर कीटोन है वो hydrazine that is N H two N H two के साथ में रिएक्ट करेगा। ठीक है, उससे हमारे पास में हाइड्राजोन का फॉर्मेशन हो जाएगा that is R C R dash double bond N N H two and plus जो है वाटर का यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपली फर्स्ट स्टेप के अंदर हाइड्राजोन का फॉर्मेशन हो गया। नेक्स्ट आता है सेकंड स्टेप। इसके अंदर क्या होगा, हाइड्राजोन के एनायन का फॉर्मेशन होगा, मतलब formation of anion of hydrazone. तो हाइड्राजोन के एनायन का फॉर्मेशन कैसे होगा, बेस में से ओ एच माइनस जो है वो इसके ऊपर अटैक करेगा, जिससे क्या होगा कि एनायन का फॉर्मेशन हो जाएगा, जिससे हमारे पास जो एनायन है वो आएगा R C R dash and इसके ऊपर माइनस चार्ज आ गया, ओ एच माइनस अटैक करा दो and N double bond N H. ठीक है, ये जो है रीअरेंजमेंट से ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म होता है।
नाउ नेक्स्ट आता है थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप के अंदर क्या होगा कि कार्बोनिल कार्बन के ऊपर जो है प्रोटॉन जो है वो अटैक करता है एंड वो प्रोटॉन कहाँ से आता है, वाटर में से एक प्रोटॉन जो है वो कार्बोनिल कार्बन के ऊपर, इस कार्बन के ऊपर अटैक करता है, जिससे क्या होगा कि हमारे पास जो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज था स्ट्रक्चर के अंदर उसके ऊपर हाइड्रोजन अटैक कर देगा, तो क्या होगा यहाँ पर से नेगेटिव चार्ज जो है वो हट जाएगा एंड हमारे पास R C R dash H then C N double bond N H इसका फॉर्मेशन हो जाएगा and plus O H minus जो है वो अलग से यहाँ पर निकल जाएगा, ठीक है। लास्ट स्टेप के अंदर क्या होगा कि नाइट्रोजन मतलब एन टू जो है वो लॉस हो जाएगा एंड साथ ही साथ हाइड्रोकार्बन जो है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये किस तरीके से होगा, जो हमारे पास में स्ट्रक्चर था इसमें से क्या होगा कि नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो ये वाला लोन पेयर जो है वो इधर पर शिफ्ट हो जाएगा जिससे कि कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा एंड ये वाला लोन पेयर जो है वो इधर पर शिफ्ट हो जाएगा एंड इससे क्या होगा जो एन टू है नाइट्रोजन वो यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो इस तरीके से नाइट्रोजन तो यहाँ से बाहर निकल गया एंड कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज रह गया, तो हमारे पास जो स्ट्रक्चर बच गया वो हो गया R C H R dash and C के ऊपर नेगेटिव चार्ज। अब फाइनली अगर कार्बन के ऊपर एक प्रोटॉन अटैक कर देगा तो हमारे पास में हाइड्रोकार्बन जो है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा। तो एच टू ओ जो है उसे इसके साथ मतलब वाटर को इसके साथ रिएक्ट कराएंगे जिसमें से एच प्लस जो है वो इसके ऊपर अटैक कर जाएगा, तो हमारे पास फाइनली हाइड्रोकार्बन बन जाएगा that is R C H two R dash and plus O H minus. तो इससे क्या हुआ, सिंपली हमारा कीटोन से जो है हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन हो गया in presence of hydrazine and strong base that is N A O H, ठीक है। तो ये थी सिंपली हमारी वुल्फ किश्नर रिडक्शन रिएक्शन जिसके अंदर सिंपली एल्डिहाइड या फिर कीटोन जो है वो एल्केन्स के अंदर रिड्यूस हो जाते हैं hydrazine that is N two H four and strong base के प्रेजेंस में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जो चार रिएक्शंस डिस्कस करनी थी वो कंप्लीट होती है। बाकी की जो बची हुई पांच रिएक्शंस है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर कर लेंगे। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी डाउट आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।